Hi everyone, welcome to my channel recipes at random. चलिए आज बनाते हैं 10 मिनट्स वाली रेसिपी की सीरीज़ में एक और बड़ी सिंपल सी रेसिपी जिसे आप बच्चों के tiffin के लिए फटाफट से बना सकते हैं। ले लिया है मैंने एक कप गेहूँ का आटा, उसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी अजवाइन, करीब वन फोर टी स्पून डाला है थोड़ा सा नमक और डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ठीक है, तो ऑयल आप जो भी यूज़ करते हो वो आप डाल सकते हैं। मैं करीब यूज़ करूँगी आधा छोटा चम्मच ऑयल, उससे भी थोड़ा सा कम ही है। और उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर पानी को यूज़ करके एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। डो को थोड़ा सा सॉफ्ट साइड में इसलिए रखेंगे क्योंकि हम इसे स्टफ़ करने वाले हैं और जब भी आपको कुछ भी स्टफ़ करना हो ना तो उसका जो डो हो वो थोड़ा सा सॉफ्टर साइड में होना चाहिए। डो को मैंने बना करके रख दिया है। ले लिया है मैंने पनीर, ये करीब 200 ग्राम पनीर है और इसे मैं अच्छे से देखिए इस तरह से मैश कर रही हूँ। आपने अगर दूध में दूध को फाड़ करके घर में ही बना, पनीर बना रहे हैं ना तो उसे भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं बहुत आराम से। डाल दिए हैं मैंने दो चॉप्ड प्याज, इसे मैंने अपने हैंडी चॉपर में चॉप किया है, बहुत ही फाइन चॉप हुआ है। डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची और डालेंगे रेड चिली पाउडर थोड़ा सा। हरी मिर्च की क्वांटिटी अगर आप ज़्यादा कर लें तो रेड चिली पाउडर मत डालिए। और डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी आप ज़रूर से डालना। हल्का सा क्रश करके मैंने डाल दिया है करीब आधा छोटा चम्मच। डालेंगे थोड़ा सा नमक, करीब आधा छोटा चम्मच। डाल दिया है थोड़ा सा गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब अपने हाथों का यूज़ कीजिए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। ये देखिए फटाफट से। तो ये ऐसी रेसिपी है ना जिसे आप tiffin के लिए फटाफट से सुबह बना सकते हैं। बस जब तक आप फिलिंग बनाएंगे आटा हम आपका रेडी हो जाएगा। ये देखिए तो आटा बिल्कुल परफेक्ट सॉफ्ट है। अगर आपको लगे थोड़ा सा मुझे हल्का सा ज़्यादा ही सॉफ्ट लग रहा है तो हल्का सा सूखा आटा डाल करके इसमें इस तरह से मिक्स कर लीजिए। बस एक मिनट के लिए ऐसे गूंदेंगे, आटा बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का हो जाएगा। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं, इसे बना लेते हैं। तो इतने आटे में ना करीब आपके चार पराठे बन जाएंगे। तो मैंने एक तरफ रख दी है स्टफिंग और ले लिया है अपना आटा। तो इसके छोटे छोटे से पोर्शंस में आप डिवाइड कर लो, जितना बड़ा पराठा आपको बनाना हो उसके अकॉर्डिंग इसे हम डिवाइड कर लेंगे। हाथों में चिपके तो सूखा आटा लगा लेना। बस मैदा यूज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप कभी-कभी अगर इसके इसे मैदे के साथ बनाएंगे ना तो और भी ज़्यादा ये अच्छा और टेस्टी बनता है। आप आधा आटा और आधा मैदा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर रोज़ के लिए बनाना है तो आप आटा ही यूज़ करो, वो ज़्यादा हेल्दी है। और अच्छे से फिल कर लेंगे। फिलिंग हमेशा मुझे ज़्यादा पसंद है, वो थोड़ी सी फिलिंग जो यहाँ वहाँ चिपक जाती है ना बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है, सिर्फ पराठे पराठे का टेस्ट आता है। तो इसलिए खूब अच्छे से फिल कर लेंगे और अपने अंगूठे की हेल्प से अंदर की तरफ फिलिंग को पुश करना और इस तरीके से बंद कर लेना बस। क्योंकि आटा हमने थोड़ा सा सॉफ्ट साइड में रखा था इसलिए बाहर बिल्कुल नहीं निकलेगा। ये देखो, और अगर आपका जो पनीर वाली फिलिंग है ना ये हल्की सी गीली सी हो जाए, क्योंकि इसमें आपने प्याज मिलाया, प्याज में भी अपना मॉइस्चर होता है। तो मैं आपको बताऊंगी कि आप इसे कैसे बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का कर सकते हो कि ये बिल्कुल ना निकले। ये देखिए, आराम से आप हल्के हाथ से इसको बेल लो। अच्छा, पहले जो मैंने किया था ना ऐसे हाथ से दबा दबा के, वो कर ज़रूर से स्टेप, अ, कर लेना। मैं फिर से एक बार दिखाती हूँ आपको। तो चलो ये देखिए मैंने दूसरा ले लिया है, हल्का से इसे बेल लिया। और आप अपने हाथ से भी कटोरी की तरह बना सकते हो या बेल के ही बना सकते हो। मैं सारे तरीके आपको दिखा दूंगी ना, तो जिससे जो आपको कन्वीनियंट लगे आप उसे बना लेना। अब अंगूठे की हेल्प से इसको अंदर की तरफ पुश करना बहुत ज़रूरी है। अच्छे से इसे बंद कर लेंगे, फिर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और बस। और ये देखिए जो ऐसे द-, दबा दबा के इसको ऐसे स्प्रेड कर रहे हैं ना, ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा, जो फिलिंग है ना आपके अंदर, वो फिलिंग चारों तरफ अच्छे से अच्छे से स्प्रेड हो जाएगी। ये देखो, उसके बाद आप हल्के हाथों से, क्योंकि आटा बहुत ही सॉफ्ट है, बिल्कुल हल्के आप अपने हाथों से बेलना है और आपका पराठा ब-, तो बना बना करके मैंने प-, सारे पराठे रेडी कर लेना। उसके बाद फटाफट से आप बनाते जाओ, सेकते जाओ, बनाते जाओ, सेकते जाओ, साथ साथ में कर सकते हो। सुबह तो सारी बहुत जल्दी होती है, इसलिए आप सारे काम एक साथ कर। अब देखो फिलिंग मेरी थोड़ी सी गीली सी हो गई है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर आपके साथ भी अगर ऐसा हो जाए तो आप क्या करोगे। इसमें सिंपल जो आप चोकर के लिए आटा यूज़ कर रहे थे, आटा सिंपल आटा, सूखा आटा, बस दो चम्मच वो आटा मिला देना। और देखना इसके बाद मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाऊंगी, आप फ़र्क देखना। ठीक, अब देखो मैंने आटा मिला दिया ना, अब आप देखोगे कि मैं जब इसको फिल करूंगी उसके बाद आप फ़र्क देखना, जो साइड साइड से हल्का सा पनीर आपको निकलता हुआ जैसा जैसे दिखाई पड़ रहा था वो भी बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ेगा। और बेलने का तरीका देख लेना, बस ऐसे अंदर हल्की तरफ पुश करो, ये देखो अंगूठे से हल से हल अंदर अंदर पुश करते जाओ, बंद कर दो अच्छे से, हल्का सा सूखा आटा लगा लो और बस ये उंगलियों से इस तरह से दबाना ज़रूर से, हाँ हल्के हाथ से ऐसे ऐसे चारों तरफ ना, कि फिलिंग अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड हो जाए। और बस हल्का सा बेल लेना। अब देखो पहले आपने पहले वाले पराठे पराठे को कंपेयर करो, पहले वाले पराठे मेरी एजेस के पास थोड़ी थोड़ी फिलिंग निकलती हुई सी दिख रही थी, दिख रही थी ना, लेकिन अब बिल्कुल नहीं। एक और फिल करके दिखा देती हूँ आपको, फटाफट से ऐसे आपने फिल करना है। अब आप बोलोगे तो बहुत ज़्यादा ही हो गया, लेकिन अच्छे से समझने के तो बार बार देखना ही पड़ेगा ना। और ये देखो मैंने बढ़िया से इसको सूखा आटा लगा लिया। बस ये मैंने आटा मिक्स करने के बाद वाली फिलिंग है, तो इसको आपको समझने के लिए ना, अब अब हर बार जब भी आपका मिक्सचर गीला हो जाए, कभी-कभी हम घर का पनीर जब यूज़ करते हैं ना तो ज़्यादातर हमारी फिलिंग जो है ना थोड़ी ज़्यादा गीली हो जाती है। जब गीली हो जाए तो बस यही करना, उसमें सूखा आटा मिला लेना, थोड़े स्पाइसेस और ऐड करना और बस पराठे बना लेना, सिंपल। तो चलो फटाफट से सेक लेते हैं। ये है मेरा आयरन वाला तवा, हल्का सा डाल दिया है मैंने ऑयल। आप इसे घी में सेको, ऑयल से में सेको, जिसमें भी आप खाना पसंद करते हो उसमें सेक लीजिए।
और बढ़िया से दोनों तरफ ना अच्छा सा कलर आने तक इसको अच्छे से दबा दबा के सेकना, जिसमें कि एक करारा सा हो जाए। तो ये बिल्कुल परफेक्ट tiffin रेसिपी है। इसे आप दही के डिप के साथ दे सकते हो। दही की डिप भी बहुत टेस्टी लगती है इसके साथ। सिंपल आप फ्रेश कर्ड के साथ भी दे सकते हो, दही और मेयोनीज़ मिला करके आप डिप बना सकते हो, टमाटर की चटनी के साथ दे सकते हो, सिंपल अचार के साथ सर्व कर सकते हो। ये बहुत ही यम लगता है। तो इसे बनाइए, फीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। सिंपल सा पराठा है, लेकिन कभी-कभी लगता है ना अरे paneer ka paratha है, निकल जाएगा, फैल जाएगा, कुछ नहीं होता। बहुत ही सिंपल, इसमें आपको कुछ भी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। और ये पनीर की चीज़ ऐसी होती है ना, मैं पनीर की बहुत सारी tiffinrecipes आपके साथ शेयर करूँगी क्योंकि मैंने बहुत सारी बनाई हैं। और अब पराठे को अच्छे से दोनों तरफ हम फ्लिप कर करके बार-बार इसे अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए, तो बढ़िया सा हमारा करारा सा पराठा बनकर रेडी हो चुका है। बिल्कुल डाल देते हैं अपना दूसरा पराठा भी। और एक बात, हाँ, उसे दबाना ज़रूर, ऊपर से ना ऐसे प्रेस कर करके पराठे को सेकना, तभी उसकी ऊपर की लेयर जो है ना वो करारी बनेगी। अगर आप ऐसे ही छोड़ दोगे, आप करके देखना, एक पराठे को ऐसे ही छोड़ देना और बस खाली ऑयल लगा के उसको अपने आप सेकने देना, और एक पराठे को आप अच्छे से दबा दबा के सेकना, दोनों पराठे में फ़र्क देखना। जिसे आप दबा दबा के सेकोगे ना वो बहुत ही बढ़िया लाल लाल सा सिकेगा और उसके ऊपर की टॉप लेयर जो है ना वो करारी सी हो जाएगी। और जिसको आप बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दोगे ना वो कहीं कहीं से जल भी जाएगा, सॉफ्ट सा रहेगा, देखने में भी नहीं अच्छा लगेगा। तो और जबकि फीलिंग दोनों में सेम है, सिर्फ आपकी थोड़ी सी मेहनत और प्यार चाहिए पराठा सेकने के लिए। तो अगर आप अपने पराठे को प्यार से सेकेंगे ना तो और भी ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए और फीडबैक के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.